मेरे न्यू ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं जब बनाने जा रही हूँ बड़ा पाव तो ये मैंने आलू उबाल के रख लिया था तो मैं इसे अच्छे से छील लूँगी सब और उसके बाद मैं इसका भरता बनाऊँगी। तो कभी मैंने बड़ा पाव बनाया नहीं था, जब भी खाने का मन करता था बाहर से आ जाता था। तो आज मैंने सोचा मैं बनाती हूँ क्योंकि पाव भी घर पे रखा था और सबका खाने का मन भी था तो मैंने सोचा आज बनाती हूँ। वैसे मैंने कभी भी पहले बनाया नहीं था घर पे, जब भी खाने का मन हुआ बाहर से आ जाता था। तो चलिए एक्सपेरिमेंट करते हैं, कैसे बनाते हैं, किस तरह से। वैसे मैं चाहती तो मैं नेट पे देख सकती थी कि बड़ा पाव किस तरह से बना, बनाते हैं, लेकिन मैंने सोचा अपने आप से बनाती हूँ। तो एक्सपेरिमेंट करती हूँ, अगर अच्छा बन गया तो ठीक, नहीं अच्छा बना तो भी ठीक, क्योंकि आलू से बनी हुई कोई भी चीज़ हमारे यहाँ सब लोग खाते हैं, चाहे वो आलू की सब्ज़ी हो, चाहे वो आलू के पराठे हों या आलू दम हो या कोई भी आप, कोई भी चीज़ आप आलू से बनाओगे तो वो जो है सब लोग को पसंद आता है हमारे यहाँ। आ, तो अच्छा ही लगेगा तो खा लेंगे, नहीं अभी अच्छा लगेगा तो भी खा लेंगे। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक और ये है लाल मिर्च, ये मैंने पीस लिया था, मेरे पास साबुत लाल मिर्च पड़ी थी तो मुझे इसका जो है तीखापन ज़्यादा अच्छा लगता है, वो तो सिर्फ कलर के लिए होता है, तो मैंने इसमें ऐड कर दिया। तो इस समय मेरे पास धनिया की पत्ती नहीं थी घर पे तो मैंने नहीं डाला, तो मैंने सिर्फ इसमें नमक और मिर्च डाला है और कुछ नहीं डाला है। तो मैं इसका भरता बना लूँगी, अच्छे से मिक्स कर लूँगी। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने बेसन लिया है इसमें एक कटोरी और मैं इसका घोल बनाऊंगी। तो थोड़ा गाढ़ा घोल बनाऊंगी क्योंकि पहले मैं गाढ़ा घोल बना के देखती हूँ कैसे बनता है, फिर मैं थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करूँगी, फिर देखूँगी कैसे बनता है। तो ये जो है मेरा बापू मेरी हेल्प कर रहा है, वो भी मेरे साथ बड़ा बनवा रहा है। बच्चों का भी बहुत खाने का मन था, बच्चे भी बोल रहे थे कि मम्मा घर पे बनाओ, तो मैं बोली चलिए ठीक है। तो वो बोला मैं आपकी हेल्प करूँगा, देखिए वो हेल्प कर रहा है मेरी। तो बच्चे जो बोलते हैं बनाना ही पड़ता है। तो तो ये देखिए पाव को हम बीच से कट कर लेंगे कुछ इस तरह से।
ये मेरा बड़ा बन चुका है, आप देख सकते हैं। अब मैं इसके अंदर रखूँगी इस तरह से। तो देखिए पाव का साइज़ मेरा थोड़ा छोटा था और बड़ा थोड़ा बड़ा है, फिर भी सही है। और जो मैंने पतले घोल से बना था वो कुछ कुछ इस तरह से बना है। तो जो मेरा छोटा वाला बच्चा है वो बोल रहा है कि मम्मा मुझे ब्रेड पकौड़ा खाना है, तो मैंने उसके लिए ब्रेड पकौड़ा बनाया। तो ये मेरा बड़ा पाव बनकर रेडी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए खा के देखते हैं कैसा बना है। और मैं इसमें निकाल लूँगी सॉस। ये देखिए मुंह में पानी आ रहा है, वैसे बन गया। और मेरे हस्बैंड का पेट दर्द हो रहा था तो मैं उनको देने जा रही हूँ छाछ। इसमें मैं डालूँगी नमक और भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दूँगी। ये हो गया। ये जो मैं दीपावली पे कपड़े लेके आई थी अपने लिए, तो अभी तक ऐसे ही रखा हुआ था, मैंने इसमें स्लीव्स अटैच नहीं की थी, तो मैंने सोचा स्लीव्स भी अटैच कर देती हूँ। तो ये देखिए इस यहाँ पे लगा हुआ है, इसके अस्तर में जुड़ा हुआ है। तो मैं पहले इसको निकालूंगी। ये देखिए कुछ इस तरह से है ये। तो पहले मैं इसको प्रेस करूँगी, बाद में कट करूँगी, क्योंकि बहुत सिकुड़ा हुआ है कपड़ा। कपड़ा में तो कोई कटिंग है नहीं, सिर्फ सीधा सीधा कपड़ा था। तो ये दूसरा वाला सूट है, इसमें भी मुझे बाजू अटैच करनी थी। तो चलिए देखते हैं। इसमें तो बाजू जो थी वो मुझे मिल ही नहीं रही थी, पता नहीं कितने अंदर उसने जो है इसमें सिल दिया था बाजू को। देखिए मैं कितनी देर से ढूंढ रही थी, मुझे मिल नहीं रहा था कि इसमें बाजू है या नहीं है। तो मैं ना बिना बाजू के जो है कपड़े नहीं पहनती हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता है। और तो ये देखिए इतना अंदर है तो कहाँ से मिलेगा मुझे। तो ये इसकी स्लीव्स जो है थ्री फोर्थ स्लीव्स है। तो प-, इसको तो पहले मुझे प्रेस करना पड़ेगा, उसके बाद ही कटिंग करेंगे। तो मैंने प्रेस कर लिया, आप देख सकते हैं ये बाजू में बीच में जो है जॉइंट है। तो इसमें मुझे सिर्फ शेप देना है, तो मैं किस तरह से शेप देती हूँ आप ध्यान से देखना। तो मैं दोनों कपड़ों को एक साथ रख के फोल्ड कर दूँगी, फिर मैं चौक से निशान लगाऊंगी। तो ऊपर से मुझे तीन इंच रखना है, तीन इंच पे निशान लगाना है।
तो यहाँ से मैंने इसको कट कर दिया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, सिर्फ मुझे आगे वाले भाग में ही कट करना था। तो ये है मेरी दूसरी स्लीव्स, इसको मैं दोनों को एक साथ रखूँगी और इसमें भी मैं सेप दूँगी। तो इसमें मैंने दो इंच पे निशान लगाया है क्योंकि ये स्लीव्स छोटी थी। उसमें भी इसी तरह से मैं सेप दूँगी। अगर इस तरह से कट नहीं करो, ऐसे ही लगा दो तो जो है आर्म होल में लो लूज आ जाता है, तो वो अच्छा नहीं लगता, उठा उठा सा रहता है। पहले मैं चौक से ड्रॉ कर लूँगी, फिर उसके बाद मैं कटिंग करूँगी कुछ इस तरह से जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में। तो नीचे वाले नीचे वाला मैं छोड़ दूँगी, ऊपर वाले मैं कट करूँगी। तो ये मेरी कटिंग हो गई है। अब चलिए मशीन के पास चलते हैं और जॉइंट करते हैं। तो ये देखिए हमें जो है तो मैंने बराबर रख लिया है। मैं बीच से ही जॉइंट करती हूँ, शोल्डर से। तो इसी तरह बराबर करते हुए कपड़े को अच्छे से जॉइंट कर लेंगे। अगर सिलाई आती रहती है तो सब चीज़ आसान लगता है, सिलने में अच्छा भी लगता है। अगर सिलाई नहीं आती है तो फिर मन भी नहीं करता है, तो अच्छा भी नहीं लगता है। तो इसी तरह से मैं दोनों बाजू अटैच कर लूँगी। दोनों बाजू हमने अटैच कर ली है। अब हम जो है फिटिंग करेंगे। तो मैंने इंची टेप से नाप लिया है। अब मैं इसमें सिलाई लगाऊंगी। तो इसी तरह से मैं दूसरी कुर्ती में भी बाजू अटैच कर दूंगी। तो मैं शोल्डर से ही अटैच करना चालू करती हूँ। ये देख सकते हैं आप कुछ इस तरह से। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं मैंने दोनों कुर्ती में बाजू अटैच कर ली है, आप देख सकते हैं। ये देखिए इस कुछ इस तरह से है। तो प्लीज़ मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इधर बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। अभी मैंने इन दोनों को डांटा तो दोनों बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं। ये कोई दूसरा बच्चा है, बगल में रहता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Okay bye, thank you.